हाई अबरिवन इट्स मी पूजा सो वेलकम और वेलकम बैक टो मैं चैनल पी एस स्टाइल्स में तो आज की वीडियो होने वाली है संडे सदर बजार पट्री मार्केट की और आज की वीडियो में आपको काफी अच्छे कलिक्षन देखने को मिलेगा और संडे वाले दिन सदर बजार मार्केट सुबह 6 बजे से लेकर शाम को 3-4 बजे तक आपको लगी हुई मिलती है अगर आप अधर डेस चाते हो तो पट्री मार्केट सुबह 6 बजे से लेकर 10-11 बजे तक ही लगती है यहाँ पे आने के लिए आपको 3-4 मैट्रो स्टेशन मिल जाते है जैसे पूल वाले दिन आपको काफी अच्छा कलेक्शन मिल जाता है और एक और फायदा हो जाता है आपको एक-एक पीस मिल जाता है यहाँ पर दर्वाइस यहाँ पे हॉलसेल का ज़्यादा काम होता है तो क्राउड आप देख सकते हो संडे वाले दिन काफी जादा क्राउड होता है से भी आप इनको ले सकते हो 100 रुपीस प्राइस होता है जस्ट उनली 100 रुपे में भईया की पास क्वालिटी बहुत अमेजिंग होती है तो देखिए 100 रुपे में आपको इस तरह का कलेक्शन यहां पे देखने को मिलता है उनली 100 रुपीस में और नैट की क्वालिटी आप डिजाइन देख सकते हो सारे ही कलर ऑप्शन्स आपको यहां पे मिलते हैं नैट में भी आपको डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन यहां पे देखने को मिलते हैं सभी नैट के डिजाइन आपको डिफरेंट देखने को मिलेगे प्राइस सभी का फिक्स होने वाला है 100 करें लुते हैं ये वाले भी आपको इंदलोग मिल जाते हैं अधरवैस आपको सदर बजार में मिल जाते हैं इस तरह की टॉबल माइक्रोफाइबर टॉबर की टॉबल होती है एली वाश हो जाती है कलर वगेरा कुछ केड़ नहीं होता इसका 100 रूपीस प्राइस होता है 100 वाले भीया यह वाले मिल जाएगे पीछे आप पर्दो और टॉबल का कलेक्शन देख सकते हो कितने सारे भीया के पास पीछे फोल्ड करे हुए रखे हुए यहां पर मार्किट में संडे वाले दिन काफी क्राउड होता है फिर यहां पर एक भीया सेल लगाते है सूट की जिन करो हमेशा मैं कहती हूँ कोई भी चीज आपको पैकिट बन नहीं लेनी है खोल के चेक करनी है उसके बाद पर्चिस करना है फिर यहां पर आपको काफी सारे भीया मिल जाएगे जिनके पास आपको बैट शीट के कलेक्शन मिल जाएगे और सभी भीया के पास काफी अच्छ इस तरह के डुपट्टा कलेक्शन भी आपको यहां पर मिलता रहता है संडे वाले दिन भाईया जो यहां पर डुपट्टे सेल कर रहते हैं इनका प्राइस अपको ऑनली पचास रुपे 50 रुपीस में डुपट्टे मिलते हैं यह वाले भीया भी आपको अगर आप अधर होगे ना तो यह लोगों का कलेक्शन जल्दी सेल हो जाता है फिर भाईया लोग चले जाते हैं तो देखो यहां पर काफी साई-साई डुपट्टे आपको यहां पर 50-50 रुपीस में मिल जाते हैं गोल्डन कलर का नैट का डुपट्ट्टा था काफी बढ़िया था और प् देन जाती है तो हर बार प्राइस ना डिफरेंट होता है तो हर बार सेम प्राइस नहीं होता है नेक्स टेम भाईया देखते हैं क्या लेकर आते हैं तो उसी हिसाब से प्राइस होता है कलेक्शन भाईया की पास बहुत अच्छा होता है हमेशा आप आओगे ना बहुत अच सारे बैट शीट वाले मिल जाते हैं तो जिन बैट शीट पसंद आया पर्चिस कर सकते हो काफी सही कलेक्शन आपको मिल जाता है ग्लेस कोटन फैबरिक की बैट शीट होती है 250 रुपीस प्राइस होता है इनका और इसमें से आपकी डबल बैट की बैट शीट बन जाती है और कलर भी फेट नहीं होता है और काफी इजली वाश हो जाती है काफी ठीक ठाक बैट शीट होती है मतलब कॉटन की बैट शीट का कलर फेट हो जाता है ये 250 रुपीस में आपको दो मिलती है सस्ते में और बिल्कुल ऐसी कैसी रहती है आप इसे जितना मर्जी धोलो ये सिकूर बजार आने लगी हूँ मैंने अंकल जी से सब कुछ खरी लिया और मेरे यूस का भी नहीं है पर दब भी मैंने खरी लिया क्योंकि इतना क्यूट कलेक्शन होता है इतना सुन्दर लगता है ये तो देखिए कितना प्रिटी प्रिटी कलेक्शन आपको यहाँ पर मिनी पर्स मिल जाएगे हेर क्लिप्स मिल जाती है यहाँ पर अंकल जी के पास बहुत सुन्दर कलेक्शन अंकल जी के पास यहाँ पर होता है फिर यहाँ पर आपको डेड़ सो रुपे के दो नैट पीस मिल जाते है और काफी अच्छा कलेक्शन होता है भी यह के पास नैट पीस का तो 150 रुपीस में आप 2 ले सकते हो अगर आप एक लोगे तो आपको 80 रुपीस का मिलेगा और 2 लोगे तो आप 150 रुपीस के आपको 2 मिल जाएगे फिर यहाँ पर एक अंकल जी लगाते हैं सैंडल जिनों जो लगाते हैं only Sunday वाले दिन 250 रुपीस में अंकल जी के पास बहुत अच्छा कलेक्शन होता है अंकल जी के पास range आती है 250-200 रुपीस तो party wear सारी सैंडल्स आपको यहाँ पे मिल जाती है एकदम fresh material होता है अंकल जी बिलकूल boxes में से निकालते हैं सारा कलेक्शन A1 quality का कलेक्शन आप यहाँ से purchase कर सकते हो इसमें आपको सभी types के pattern मिलेगे office wear, college going, party wear और यह देखिए casual wear मतलब हर types का कलेक्शन आपको इसमें मिल जाता है बैली, high heels, pencil heels और अगर आपको comfortable वाली चाहिए तो वो भी यहाँ पे आपको मिल जाती है फिर यहाँ पे एक अंकल जी ने लगाए हुए थे boot और अंकल जी काफी सारे boot लेके आए हुए थे और लेकिन price सभी का same ही था, almost आप कोई भी लेलो, same price में ही आपको collection मिल रहा था तो देखियो काफी अच्छा collection आपको यहाँ पे मिल जाता है, सदर बजार संडे पटरी मार्कीट में और अंकल जी ने यहाँ पे कुछ standal वगेरा का collection भी लगाया हुए था, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ पहले आप यह leather वाला देखिये, यह भी काफी pretty लग रहा है, एकदम fresh material होते है, बस यह क्या होते है न, दब जाते है और किसी-किसी में थोड़ा बहुत कुछ defect हो जाता है, दरवाइस एकदम fresh collection होता है, तो 200 रुपीस के आपको shoes मिल जाएगे, और यह 100-100 रुपीस के आपको boot मिल जाएगे, और यहाँ पे कुछ standal collection भी लगा हुआ था, और इन चीजों पे इतना जादे crowd होता है न, देखने कि बिल्कुल जगे नहीं होती, तो आपको यह belly मिल जाएगी, जुत्ती मिल जाएगी, यहाँ पे मोजडी मिल जाएगी, और यह high heels मिल जाएगी, इनका price है 150 रुपीस, 150 रुपीस में आपको collection मिल जाएगा, इसमें आपको pencil heel, transparent वाली, हर तरह का collection, इसमें आपको flat के options देख यहाँ पे, यह वाले अंकल जी मिल जाएगे, और यह अंकल जी हमेशा इस तरह का collection लेकर आते है, लेकिन हर संडे को अलग-अलग चीजे लाते है, फिर आपको यह 100 रुपे के pouch मिल जाते है, जिसमें आपको 2 pouch मिल जाते है, इसके अंदर एक और pouch मिलेगा आपको छोटा, औ और इसका price 100 रुपीस होता है, make-up के समान रखने के लिए, और भी कुछ अगर आप रखना चाते हो, तो रख सकते हो, तो 100 रुपीस के 2 होते है, दिखिए भाया ने खोल के दिखा एक अंदर एक बाहर है, 100 रुपे में आपको मिल जाता है, काफी बढ़िया होते है, यह इनका price 350 रुपीस है, और भाया के पास काफी सारी range है, तो मैं सारी range आपको दिखाऊंगी, क्या-क्या range की भाया के पास मिल जाते हैं, यह वाला आपको 150 रुपीस में मिल जाएगा, और उसमें options बहुत सारे हैं, यह देखिए, यह भी 150 रुपीस का है, तो काफी सारा भाया के मिल जाएगे, तो देखिए, 150 रुपीस में भाया के पास ना color design options इतने सारे देखने को मिलेगे, आप confused हो जोगे बिल्कुल कि कौन सा purchase करो, भाया के पास आपको sling के options मिल जाएगे, tot bag मिल जाएगे, almost भाया के पास हर collection आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, फिर य जैसा मैंने आपको बताया, कोई भी चीज आपको packet बन नहीं खरीदनी है, आपको उसको खोल के दिखाना है, अच्छे से check करना है, उसके बाद ही purchase करना है, ठीक है, collection काफी बढ़िया होता है, लेकिन सारे suit यह वो वाले suit होते है, जो आपको कहीं ओना 350 and 400 रुपीस के लेकिन यहाँ पर भाईया की पास आपको sale में इतने सस्ते में मिल जाते है, और यह सारा collection आपको मिलेगा only Sunday वाले दिन, तो देखिए इन चीजों में bargaining नहीं होती है, fix price है भाईया का, क्यूंकि पहले भाईया बहुत reasonable price में collection sale कर रहे है, तो चलिए और आगे चलते हैं, और यहाँ पर देखिए, मैं धोड़ा सा आगे गई ना, तो आगे भी तीन-चर भाईया बैट शीट वाले मिली ही जाते हैं, इनके पास काफी अच्छी बैट शीट आपको मिलेगी, लेकिन सभी के पास ग्लेज, cotton, fabric की ही बैट शीट होती है, और कोई options नहीं होते हैं भाईया इसा नहीं कहूंगी कि बहुत अच्छी टीशट होती है, और बहुत बेकार भी नहीं होती है, 30 रुपीस के होती है, तो आप एक बार एक पीस लेके पहन के purchase कर सकते हो, देख के अगर आपको अच्छे लगे तो आप बाद में purchase कर सकते हो, लेकिन 30 रुपीस के हिसाब से according to price देखिए 30 रुपे में क्या मिलता है, भाया टीशट सेल कर रहे हैं, और market में अभी इतना crown नहीं दिख रहा है, क्योंकि morning में ही गईती मैं 8-9 बज़े के करीब, 10-11 बज़े यहाँ पे इस area में इतना ज़्यादा crown हो जाता है, कि निकलने की बिल्कुल भी जगे नहीं हो 30 रुपे का आपको एक पर जाता है, तो काफी अच्छी quality के मुझे लगते हैं, packaging बहुत अच्छी होती है, 30 रुपे का एक पर सा आपको मिल रहा है, 1.500 रुपे के आपको 5 मिल रहे हैं, और options देखो भाया के पास कितने सारे options होते हैं यहाँ पे, तो चलिए और आगे चलते आगे का collection देख लेते हैं, यहाँ पे कुछ भाया ने निकर लगाया हुए थे, शौर्ट्स लगाया हुए थी, और काफी सही लग रहे थे, 30-30 रुपीस की भाया सेल कर रहे थे, और इस तरह के आपको night wear के options भी यहाँ पे मिल जाएगे, काफी सही collection आपको यहाँ पे मिल ज सकते हो, महाँ पे आपको यह padding वाली काफी बढ़िया inner थी, तो मुझे इसमें काफी चीजे बहुत अच्छी लगी, तो आप purchase कर सकते हो, अगर आप इस तरह की चीजे purchase करना चाहते हो, और अगर आप कहीं घूमने बगएर जा रहे हो, तो यह चीजे ले सकते हो, यहाँ से, काफी ठीक collection अंकल के पास यहाँ पे हमेशा अतर, यह अंकल ना हमेशा कुतुब रोड पे ही लगाते है, शौट्स के option अंकल के पास हमेशा आते रहते है, तो जल्दी मिलेगे next वीडियो में, जब तक के लिए, बाई!